नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपकी हिंदी व्याकरण की पाठ्य पुस्तक गुल्मोह से पाठ्चार को पढ़ेंगे। पाठ्चार का नाम है शब्द भंडार। शब्द भंडार में भाग फस्ट है परियावाची शब्द। अब देखों, यहाँ पर हमारे सामने दो चित्र हैं, पहले चित्र के नीचे एक वाक्य लिखा हुआ है, देखो क्या लिखा है, सडक के किनारे एक व्रिक्ष लगा हुआ था, एक यात्री उस पेड के नीचे बैठ गया, और दूसरे वाक्य में क्या लिखा हुआ है, साथ वा अलिपिक के नीचे मेरी मा एक अध्यापिका है और आयूश की माता एक ग्रिहनी है अब देखो बच्चो उपर दिये गए वाक्यों में व्रिक्ष के लिए पेड तथा मा के लिए माता शब्द का प्रयोग किया गया है ये शब्द परस पर परियाएवाची है ठीक है समान अर्थ देने वाले जैसे व्रिक्ष को हम पेड भी कह सकते हैं और पेड को हम व्रिक्ष भी कह सकते हैं ऐसे ही मा को हम माता भी बोल सकते हैं और माता को मा भी बोल सकते हैं अर्था समान अर्थ वाले ऐसे शब्दों को समान अर्थ शब्द भी कहते हैं लगभग समान अ नीचे शब्दों के सफपर्याई वाची या समानार्थि शब्द नीचे दिये हुए हैं जैसे अंधेरा अंधेरा को हम क्या क्या बोल सकते हैं तम बोल सकते हैं अंधेकार तमस अगनी को आग पावक अनल अश्व को घोडा घोटक तुरंग आख को नेत्र नयन लोचन आकाश को नभ गगन आसमान आदमी को मनुष्य नर पुरुश इश्वर को भगवान परमात्मा प्रभू और कपड़ा वस्त्र पट अंबर कमल को जलज नीरद सरोवर किनारा तट कूल कगार कुशल चतुर निपोन दक्ष गंगा को भागी रथी जान्हेवी सुर्सरी गणेश को लंबोदर गजानन गणपती और गाएं को गव गव धेनु ठीक है इसमें से आपको सिर्फ पंद्रे के परियवाची शब्द याद करने हैं ठीक है प्रारम होगा ले घर को ग्रीह सदन भवन चांद चंद्र चंद्रमा शशांक देखो इसी प्रकार यहां पर बहुत सारे शब्द हमें दिखाई दे रहे हैं सब के समानार्थी तीन तीन शब्द यहां पर लिखे हुए हैं तो बिटा मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को परियवाची शब्द समझ में आ गए होंगे कि परियवाची शब्द किसे कहा जाता है क्या होते हैं खीक है धन्यवाद